मेरा एक सवाल है इसके मेकर से, क्या ये मूवी डराने के पर्पस पे बनाई गई थी? यार सच में कोई मुझे इस सवाल का जवाब दे दो, क्योंकि ये मूवी मैंने रात के दो बजे देखी है और मुझे रत्ती भर भी डर नहीं लगा यार ये देख के। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ बुलबुल मूवी के बारे में, जिसे नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ किया गया है। इसे डायरेक्ट और राइट एक ही इंसान ने किया है, अन्विता दत्त ने। इस मूवी को प्रोड्यूस किया अनुष्का शर्मा ने, और अनुष्का शर्मा बहुत बड़ी फेमिनिस्ट है और इन जैसी फेमिनिस्ट की नज़रों में पूरी मर्द जात गलत होती है। साला ये कौन सा फेमिनिज्म है, मुझे समझ नहीं आ रहा। इसमें कास्ट है Tripti Dimri, Rahul Bose, Avinash Tiwary. इस मूवी की कहानी पर आते हैं। इस मूवी की कहानी जो वो 1881 यानी 1881 के टाइम की दिखाई गई है, जब ब्रिटिश का जब इस देश में हुकूमत चलती थी। और ये दिखाया गया है कि तब की जो गवर्नमेंट थी या तब का जो शासन था वो बेस्ट था, वहाँ की पुलिस व्यवस्था थी वो बहुत अच्छी थी। ये बात मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये मूवी ऐसी बात बोल रही है। तो एक पाँच छः साल की लड़की जिसका नाम बुलबुल है, बुलबुल की शादी एक बहुत बड़े ठाकुर परिवार में दिखाई गई है, जहां पर तीन भाई हैं। सबसे बड़ा भाई है इंद्र नील ठाकुर, फिर उसके बाद महेंद्र ठाकुर, फिर उसके बाद सत्या। जो इंद्र नील और महेंद्र है ठाकुर हैं, ये दोनों हमशक्ल हैं और ये दोनों भाई करीबन करीबन पच्चीस तीस साल के हैं। और इनका सबसे छोटा भाई जो सत्या ठाकुर है वो भी छः सात साल का दिखाया गया है इसके अंदर। जब बुलबुल की शादी हो रही थी इंद्र नील ठाकुर से, तो बुलबुल को लगा कि जो उसका हम उम्र यानी जो उसकी एज का बराबर है सत्या ठाकुर, उससे उसकी शादी हो रही है। लेकिन जब वो घर पे जाती है, हवेली में जाती है, तब उसे पता चलता है कि उसकी शादी जो है वो सत्या ठाकुर से नहीं हुई, बल्कि इन तीनों इन तीनों में जो सबसे बड़ा भाई है इंद्रनील ठाकुर, उससे हुई है। जो महेंद्र ठाकुर है वो दिमागी रूप से इसमें सटका हुआ है, मतलब उसकी मानसिक रूप से जो हालत है वो खराब, वो समझ नहीं पाता। बुलबुल के अपने सबसे छोटे देवर जो है वो सत्या के साथ बहुत बनती है, मतलब वो उसकी हम उम्र का होता है। तब अचानक से बीस साल बीतते हैं और जब इन बीस साल के दौरान सत्या और जो बुलबुल है वो एक साथ खेलते कूदते बड़े होते हैं, तब सत्या को तो नहीं बल्कि बुलबुल को सत्या से प्यार हो जाता है। और जो सत्या है वो बुलबुल को सिर्फ और सिर्फ अपनी भाभी की नज़रों से उसे देखता है। महेंद्र ठाकुर की पत्नी विनोदनी जो है इस हवेली पर अपना कब्जा चाहती है। और जब बुलबुल की शादी हुई होती है, जब स्टार्टिंग में जब छो पाँच छः साल की बच्ची आती है, तब इसको वो है अब बड़ी बहू, बड़ी बहू कह के पुकारना होता है, जबकि इसको बहुत बुरा लगता है कि क्योंकि उसकी शादी बहुत पहले होकर वो इस घर में महेंद्र ठाकुर की पत्नी बन के आई थी और जो बुलबुल है वो पाँच छः साल की अभी नहीं आई है, तो वो कैसे उसे बड़ी बहू कहे। इस बात से वो बहुत जलती है। और आज भी यानी बीस साल होने के, बीस साल गुजरने के बाद भी वो इंद्रनील ठाकुर को बहुत भड़काती हुई नजर आती है इसके अंदर। वो कहती है कि भाई बुलबुल है वो सत्या ठाकुर को बहुत पसंद करती है, वो सत्या ठाकुर के बिना रह नहीं सकती, तो इस चीज को भड़काने वो कामयाब भी होती है। और इंद्रनील ठाकुर विनोदनी की बातों में आकर सत्या को बुलबुल से दूर कर देता है, उसे लंदन भेज देता है। और बुलबुल को वहां पर बहुत मतलब मर्मरता से बहुत बुरे तरीके से मारते हुए दिखाया गया है। इंद्रनील ठाकुर उसको इतनी इतनी निर्दयता से मारते हैं कि उसके दोनों पैर जो है वो तोड़ देता है। और फिर साथ में एक और ऐसा वाक्य इसमें दिखाया गया है कि महेंद्र ठाकुर जो दिमागी रूप से संतुलित नहीं है। उस खेलने के लिए उसके जब रूम में जाते हैं जहाँ पे इसके पैर टूटे हुए हैं तो वहाँ पे उसको बहुत बे मतलब इतने दर्दनाक रूप से उसका बलात्कार करता है कि उसकी मौत हो जाती है। और उसी रात जो है उसको कुछ शक्तियाँ मिलती हैं, काली माता से कुछ शक्तियाँ प्राप्त होती हैं, जिससे वो वापस ज़िंदा हो जाती है। और यहाँ पर जब वो ज़िंदा होती है तो वो चुड़ैल बन गई होती है। और सत्या ठाकुर जब पाँच साल बाद जब आता है लंदन जाने के बाद तो बहुत सारी चीज़ें जब चेंज हो गई होती हैं। महेंद्र ठाकुर का कत्ल हो गया होता है और इंद्रनील ठाकुर जो है वो घर छोड़ के निकल गया होता है। और जब इंद्रनील ठाकुर है वो घर छोड़ के पहले ही निकल गया होता है बुलबुल के चुड़ैल बनने से पहले। और महेंद्र ठाकुर का कत्ल जो है वो बुलबुल ने ही किया होता है, जो जब वो चुड़ैल बन गई होती है उसे कुछ शक्तियां मिल जाती हैं तो उसी का वो कत्ल करती है सबसे पहले। सत्य ठाकुर के वापस आने के बाद जब उसे पता चलता है कि गाँव में जो है जहाँ पर वो रहता है वहाँ पर बहुत सारे कत्ल होने शुरू हो गए हैं और उसके आने के बाद भी ये कत्ल जो है वो लगातार हो रहे हैं। तब उसकी शक की सुई जो है वो डॉक्टर की तरफ, एक डॉक्टर की तरफ घूमती है, जो उसकी भाभी जो बुलबुल है उसका जो इलाज जब उसने किया था, जब उसके पैर तोड़ दिए थे इंद्रनील ने, तब उसकी सुई जो है वो जब उस डॉक्टर की तरफ घूमती है उसको लगता है कि इसी ने जो है सारे कत्ल किए हैं। लेकिन उसको सच्चाई पता चलती है बाद में, तो उसे पता चलता है कि ये सब सारे कत्ल जो हैं उसकी भाभी ने किए हैं, वो एक चुड़ैल है। बट एक बात मुझे इसमें समझ नहीं आई, शायद इसमें लॉजिक मुझे शायद लगाना नहीं था कि क्या एक चुड़ैल की हत्या की जा सकती है एक सिंपल बंदूक से, उसको एक गोली मार करके उसकी हत्या हो जाती है। क्या यार मुझे इसका नहीं पता, लेकिन मूवी बनाने वालों को ज़्यादा पता होगा। इन्होंने इसमें दिखाया गया है कि हाँ उसकी कत्ल मतलब उसकी गोली चलने से, गोली लगने से हत्या हो जाती है एक चुड़ैल की। इस मूवी का स्क्रीन प्ले मुझे बहुत पसंद आया और इस मूवी की सबसे बड़ी कमी जो थी कि इसके अंदर कोई भी सस्पेंस नहीं था। और आपको लगेगा कि मैंने बता दिया कि जो बुलबुल है वो चुड़ैल है, कि इसमें जो सस्पेंस रखा गया ऐसा बिल्कुल नहीं था। आप स्टार्टिंग में ही प्रेडिक्टेबल, ये बहुत ज़्यादा प्रेडिक्टेबल मूवी है, आप स्टार्टिंग में ही बता दोगे कि जो बुलबुल है वो ही चुड़ैल है। और देखा जाए फिर वही पाताल लोक के एक जिसमें एक घटिया प्रोपागेंडा दिखाया गया था, बुलबुल के अंदर भी एक प्रोपागेंडा दिखाने की कोशिश की गई है। मेरे ओपिनियन से यार जब एक हॉरर मूवी होती है तो उसके अंदर सस्पेंस जो होता है वो बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। मतलब लास्ट में हमें पता चलता है कि ये सब चीज़ें हो क्यों रही थी, लेकिन इस मूवी में सस्पेंस तो तब था ही नहीं, तो इस मूवी की कहानी में दम लगेगा ही नहीं आप लोगों को। बाकी अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो सबने ए वन परफॉर्मेंस दी है और मुझे इसके विजुअल्स काफ़ी पसंद आए। मैंने कहा कि इसका स्क्रीन प्ले मुझे सच में बहुत ज़्यादा पसंद आया, कहानी मुझे इसमें इतनी दमदार नहीं लगी। हॉरर के पर्पज़ से ये मूवी जो है बिल्कुल ही आपको निराश करने वाली है। बाकी मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा five out of ten star. अगर किसी ने मूवी देख रखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को इस मूवी के अंदर सबसे ज़्यादा क्या पसंद आया। अगर नहीं देखी है तो यार रिकमेंडेशन क्या दूंगा, five out of ten star दिए, आपकी इच्छा है आप देखना चाहो तो देख लो, वरना बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।